हिमाचल परदेश की राजदानी शिमला से कसोली करीब 60 किलोमेटर की दूरी पर है शहर की बीड और शोर से दूर कसोली खुबसुरत हिल इस्टेशन है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका होश्टा विरल और आप देख रहे हैं गुमो जी भरके गर्मी का मोसम आचुका है और समर विकेशन की शुरुवात हो चुकी है इसलिए अब लोगों का परिवार और दोस्तों के साथ गुमने का मन बनने लगा है गर्मी की छुटियों में लोग ठंडी जंगे पर जाना पसंद करते हैं ऐसे में मोसम के हिसाब से हिमाचर प्रदेश के कसोली की यात्रा करना भी एक अच्छा विकल्प हो सकता है दोस्तों आज हम खड़े हैं कसोली के अंदर और हम आपको अपनी टीम के जरिये आज एक नया होटल दिखाने जा रहे हैं जियां दोस्तों ये होटल है कसोली के अंदर जहां बहतर सुविधाओं के साथ आपको independent rooms, self kitchen और बहुत कुछ मिलने वाला है दोस्तों वीडियो को बिना skip करें जरूर देखें और अपने सगी संबंधियों और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें हम आपको फिर दुबारा से अपने चैनल के जरिये कसोली के एक होटल के अंदर लेकर आए हैं जो बेहती एकांत और शान तेरिये में बना हुआ है जैसा कि लोगों की अपनी आजकल पसंद है कोविट के चलते लोग सिटी से बाहर भी रहना पसंद करते हैं उन्ही सब चीजों को देखते हुए आज हम आपको इस होटल का अंदर का सारा नजारा दिखाने जा रहे हैं अगर आपको भी इस होटल में आना है तो आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ यहां पर आकर इंजॉय कर सकते हैं वो भी बेहत की फायती दरों पर चलिए दोस्तों बात करते हैं इनसे और रूम की तरफ लेकर चलते हैं आपको ठीक है तो आप थोड़ा सा हमें रूम दिखाएंगे देखे दोस्तों पहले हम चल रहे हैं इनके रूम नंबर 101 की तरफ जहां पर ये सिंगल डिलक्स रूम ये बता रहे हैं जहां पर एक नॉर्मल एक बैड रूम होता है लेकिन आप एक चीज यहां पर गौर करने की बात है दोस्तों कि ये बैड रूम का आप साइज देख सकते हैं ये भी कोई बैड रूम फैमिले सुईट से कम नहीं है मैं इसको एक फैमिले सुईट का ही नाम दे सकता हूँ अगर इसके अंदर आप चाहें तो एक्स्टा बैड लगा कर भी आसानी से काफी लोग चार लोग त लिएड चाहें बाकी आपको दिखी रहा है वीडियोगे अंदर कितना सुंदर नजारा जहां की सुभह की किरन पहली सूरज की आपके कमरे के अंदर तक आजाएगी मैं विंड़ो हटाके कर्टन हटाके भी आपको यहां के लाइव नजारे दिखा रहा हूँ आप देख सक आपको इस property के अंदर और enjoy करने के लिए मिलेगा ये देखे दोस्तों इस समय हम आ चुके हैं इस कमरे के terrace area पे आप देख सकते हैं कि कभी कभी क्या होता है कि हम लोग properties में तो रुख जाते हैं लेकिन हमारे लिए वो आजादी वो सांस लेनी की जंगे हमें properties में नहीं मिल पात आप देख सकते हैं कि इस कमरे के बाहर balcony है और एक open terrace area है जो कि में होता है वाश्रूम भी इनके बहुत सुंदर और basic सभी amenities के साथ बनाए गए हैं सभी rooms के bathroom में गीजर रगा है जो कि 24 x 7 इनके पानी की कोई भी किलत नहीं है यहां पर किस भी तरह की आपको पानी के लेकर ज पहले दोस्तों यह था इनका डिलक्स bedroom इसी के बाद अब हम चलते हैं इनके साथ एक family suite देखने हैं देखे दोस्तों सबसे basic चीज फिर दुबारा से terrace अब हम फिर आ चुके हैं top floor पर top floor से यहां के नजारे यह पूरा यहां से कसोली दिखाई देता है देखे दोस्तों यह है family suite family suite के अंदर जैसे आपको पता ही है कि two bedroom set होता है और attach one washroom होता है लिए इस family suite के अंदर कुछ अल बड़ा terrace है जो की top floor पर है जहां से आपको पूरे कसोली के नजारे दिख रहे हैं green वातावरण दिख रहा है अब चलते हैं दूसरे bedroom की तरफ अगर आप इस bedroom में आए और इसी से आप connected washroom देखना चाहें तो यह इसका washroom है आप देख सकते हैं वीडियो में काफी बड़ा spacious और neat and clean basic amenities के साथ यहां washroom बना रखा है दोस्तों आप देखिए यह इनका washroom area और इसी washroom से अब हम बहार निकलेंगे तो हमें दूसरा bedroom देखने के लिए मिलेगा यह है इनका second bedroom area कर दोस्तों यह है कासोली के अंदर एक बहुत सब्सक्राइब कर दोस्तों दोस्तों यह है कासोली के अंदर सुन्दर, independent, कोठी जिसके अंदर आप 6 या 7 फैमिली या 8 फैमिली अराम से self kitchen के साथ भी रह सकते हैं open terrace, open balcony, kuliduli parking, wifi, self kitchen और बहुत कुछ अगर आप भी कासोली की तरफ आ रहे हैं और इस hotel की booking चाहते हैं तो आप नीचे दिये गए नंबरों पे call करके हमसे यहां का tariff या बेहत किफाइती रेटों पे discount के साथ details प्राप्त कर सकते हैं मैं हूँ आपके साथ अवीरल, आप इस video को share करना ना भूलें हम इस समय खड़े हैं कसोली के अंदर, pine grove in hotel के अंदर